दीपावली को लेकर मेरट नगर निगम ने भी बली तयारी का रखी है और रात में भी सफाई अभियान चलाया जा रहा है क्या नगर निगम का पूरा प्लान है इसी पर हम बात कर लेते हैं मेरट के नगर एक्ट है सौरब गंगवार जी सार आप से जाना चाहिए है कि रात में भी सफाई चली है दीवाली को लेकर किस तरीके से पूरा प्लान बनाया है सर्व जी दीवाली चुके एक बहुत विशेश पर्व है इसमें हम सभी लोगों को विशेश ध्यान रखना परता है बहुत बड़ा जन्मानस इससे हमारा लगा हुए है लोगों के भावनात्मक जुड़ा हो रहता ह है तो इसी उपलक्ष में दो तीन शिफ्टों में हमने किया है हमने दिन में भी सफाई कर आ रहे हैं रात में भी सफाई करा रहे हैं और हम मेकैनिकल स्वीपिंग एंटी स्मॉक गन स्प्रिंटर वाहला यूस करते हुए कि कैसे हम लोगों को बहुती स्वच दीवाली के तो हमारे जो anti-smok gun वेगर हैं उसको भी बिल्कुल हम शिफ्टों में पूरे नगर निगम छेतर में अपनाप चला रहे हैं अचासर जैसे air quality index की बात है कि अधीर-धीरे खतरनाक mood की तरफ air quality index जा रहा है जो भी आप बता रहे हैं कि water sprinkler है तो कितनी टीमें इसलिए लगाए गई है कि तीपावली पर आतिशवाजी तो होती है उसके बाद और ज्यादा खतरनाक mood पर air quality index महुच जाता है तो उससे पहले सी आपने त्यारी करें जी बिल्कुल त्यारी है इसमें अभी अगर मैंने review किया था तो लगबग अभी देखा है तो generally हमें source of this air pollution क्या हो सकता है तो one of the major होता है कि जो हमारे pavement होते हैं रोड के किनारे तो उसमें भी अगर देखेंगे तो more than 100 CR के हम लोगों ने यहां पर pavement बनाए हुए है बन चुके हैं तो उससे भी हमारा dust का थोड़ा सा कम हुआ है उसके साथी साथ उस dust को हटाने के ल हमने एक roster wise जहां भी हमारे main critical zone है hotspots को हमने चिन्नित कर लिया है उन hotspots पर primarily कि इनको हमें वहाँ पर एक roster के according सुनिश्चित करते हैं कि वह वहाँ पर जाए आसपास के लोगों को इस तरीके की जो भी परिशानी उनसे रहाते लाए अच्छा सर अगर सपाई में कहीं लाप नगर निगम की तरफ से बस सभी हमारे शहर वास्यों से यह अपील है कि इस दीवाली को एक green दीवाली के तौर पे मनाएं और मेरट शहर में ऐसी दीवाली मनाएं कि पूरे देश के लिए एक उधारण के तौर पे काम आए कि कैसे हम तिवारों परवारों को कितनी सादगी के साथ में हरित क्रांतरी को देखते हुए हरित क्रांती नहीं basically greenery को देखते हुए कैसे हम environment को देखते हुए कैसे हम अच्छे तरीके से दीवाली मना सकते हैं तो लोगों के लिए कि एक संदेश या एक उधारण पेश हो सभी जनता से अपील है कि क्रपैस का ध्यान रखे और इसमें नगर निगम की साहता करें अच्छा सरी यह जो एक इशू यह भी निकल कर सामने आ रहा था कि कई ऐसे वार्ड हैं कि अंधेरे में टूबे होएं कई जगे स्ट्रीट लाइट हैं तो क्या प्रॉपर उसमें मिल गई है लगातार कई गैंग लगा दी है बिचली क हैं और सभी वार्डो में हमारी नई लाइटे अल्डेडी पच्छिस-तीस टीम में लगी हुई है और पूरे पूरे लगन के साथ में नई लगा रही है और जो मेंटेनेंस टीम है में टेंडर समय रहते कर दिया गया था तो जिससे कि अगर कहीं कोई समस्या आती है तो अब अभी हमारी शुगात हो रही है अब इन स्टार्टिंग में हम सत्रह सो लाइटे लगा रहे हैं लेकिन यह संक्या हमारी चेजार से उपर जाईगी बहुत बहुत शुक्रिया तो साथी लोगों से अपील भी किया है कि ग्रीन दिपावली मनाए पर्यावन का संदक्षन करना सब की जिम्मेदारी है झाल